तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने ही चैनल एस एम आई आई पे। दोस्तों आइए बात करते हैं एक penny stock की, Goldline international Finvest. क्योंकि दोस्तों इस स्टॉक में आज आप देख सकते हो कि माइनर तेज़ी है, 1.52% की रैली है। ये स्टॉक 0.67 की प्राइस पे trade कर रहा है। ओवरऑल आज के दिन इस स्टॉक में वॉलेटिलिटी बनी हुई है। तो आइए इसके टेक्निकल चार्ट का analysis कर लेते हैं, देख लेते हैं कि अब support level और रेजिस्टेंस जोन क्या है और किस तरह के ट्रेंड इस स्टॉक में रह सकते हैं। नए आए हो दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों अभी इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट तो नहीं आई है। मार्च क्वार्टर में कंपनी के नतीजे तो ठीक ठाक आए थे। जीरो ऑन जीरो बेसिस पे देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट जो है कम हो रहा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मार्च में कंपनी का जो प्रॉफिट था वो बढ़ गया था, तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है। और यहाँ पे देख सकते हो सितंबर 22, दिसंबर 22 एंड मार्च 23 कंपनी के प्रॉफिट में बढ़ोतरी दर्ज की गई है, ग्रोथ दर्ज की गई है, तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो इसकी एक लेटेस्ट अपडेट भी ले लेते हैं। आइए पहले इसका ना टेक्निकल चार्ट का analysis कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या ट्रेंड्स इस स्टॉक में देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों लास्ट वन वीक में देखोगे कंटिन्यूसली वॉलेटिलिटी ही इसके चार्ट में बनी हुई है। लोअर लेवल पे देखो इसका जो सपोर्ट है 0.66 के अराउंड बन गया है, तो ये इसका लोअर support level जो है वो बनता दिखाई दे रहा है। 0.66 का लेवल इसका एक सपोर्ट जोन है। तो जब तक ये लेवल नहीं टूटेगा तब तक कोई बड़ी गिरावट की पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन यदि ये लेवल टूटा तो फिर इस स्टॉक में बड़ी गिरावट भी आ सकती है। क्योंकि वन मंथ में देखो पहले एक ब्रेकआउट भी इस स्टॉक में हो गया था। यहाँ पे वन मंथ का चार्ट है, पहले बहुत ही बढ़िया रैली हुई थी, लेकिन 0.73 के राउंड ऊपर इसका एक रेजिस्टेंस जोन है। जैसे ये स्टॉक 0.80 के राउंड गया इसमें एक बड़ी गिरावट देखने को मिली, लेकिन अब ये जो स्टॉक है 0.66 का लेवल डिफेंड करता नजर आ रहा है और यहाँ पे रेंज बाउंड काम हो रहा है। ये इसका लोअर सपोर्ट है और ये इसका जो है वो रेजिस्टेंस है। यहाँ पे देख सकते हो 0.66 के राउंड इसका एक सपोर्ट है, जबकि 0.80 के राउंड मोटा मोटा कह सकते हो एक रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस लेवल है और ये इसका सपोर्ट है। ये स्टॉक इन्हीं लेवल्स के बीच में जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है और आने वाले दिनों में भी जब तक कोई फाइनेंशियल क्लैरिटी नहीं आती है, क्योंकि अभी इसके फाइनेंशियल नतीजे भी नहीं आए हैं, तो जब तक कोई फाइनेंशियली नतीजे नहीं आते हैं या कोई पॉजिटिव इसमें ट्रिगर नहीं आता है, तब तक इस स्टॉक में रेंज बाउंड काम होता ही आपको दिखाई देगा। आज देखो इसमें जो बाई की क्वांटिटी है वो two lakh sixty four thousand की है, सेल की क्वांटिटी सेवन लाख थर्टी थाउजेंड की है। तो ओवरऑल इस स्टॉक में आज जो है वो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और इस स्टॉक में हैवी सेलिंग जो है वो देखने को मिल रही है।
तो डिलीवरी देखें तो डिलीवरी जरूर 100% की है। क्वांटिटी ट्रेडेड देखो four lakh twenty six thousand two hundred thirty one की है और इतनी ही डिलीवरी है, मतलब 100% अकमुलेशन इसके चार्ट में दिख रही है। तो ये भी आपको नोट करना है क्योंकि दोस्तों penny stock है, इनमें लिक्विडिटी की दिक्कत होती है। लिक्विडिटी की दिक्कत होने के कारण कभी ये स्टॉक अपर सर्किट में चलते हैं और कभी लोअर सर्किट में भी चल जाते हैं। तो इसलिए यदि आप हाई रिस्क ले सकते हो फिर ही इन स्टॉक्स में निवेश करें। तो यहाँ पे देख सकते हो कितना वॉलेटाइल इसमें ट्रेंड देखने को मिला है in the last six month. कभी रैली होती है, कभी गिरावट होती है, रैली गिरावट, फिर लॉन्ग टर्म के लिए गिरावट, फिर एक बड़ी तेजी आई, फिर गिरावट, मतलब हाईली वॉलेटाइल ये स्टॉक है क्योंकि अभी तक इस स्टॉक में जो है वो फाइनेंशियल क्लैरिटी नहीं आती है। हाँ, इसमें जो इसका कंसोलिडेशन जोन है वो ज़रूर नैरो हो रहा है। यहाँ से देखो इसके जो रेजिस्टेंस लेवल है वो भी रिड्यूस हो रहे हैं, जबकि इसके जो सपोर्ट जोन है वो भी इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो इसका जो कंसोलिडेशन जोन है वो नैरो हो रहा है और यदि आने वाले टाइम में इसके नतीजे या कोई पॉजिटिव ट्रिगर आ जाता है तो फिर एक ब्रेकआउट का मौका ज़रूर इस स्टॉक में बन सकता है। एक ब्रेकआउट का जो आ, कह सकते हो ट्रेंड आपको आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो अभी तक जब तक कोई पॉजिटिव ट्रिगर या कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती है तब तक ये stock in resistance trend line के राउंड और सपोर्ट की ट्रेंड लाइन के राउंड जो है वो देखने को मिल सकता है। शॉर्ट टर्म के पहले हम आपको बता चुके हैं इसके रेजिस्टेंस एंड support level, अभी आपको इस ट्रेंड लाइन पे ही फोकस करना है। सो thanks again दोस्तों, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। दोस्तों एक ये भी देख लो कि इसकी जो पीई मल्टीपल्स है बहुत ज़्यादा हाई है, 500 के राउंड इसके पीई मल्टीपल्स हैं। दोस्तों पीई मल्टीपल्स हाई कब होते हैं? जब किसी कंपनी की अर्निंग रिड्यूस करती है और प्राइस इंक्रीज़ करती है। तो यहाँ पे भी ऐसा ही कुछ ट्रेंड है, कंपनी की अर्निंग बढ़ नहीं रही है और कंपनी की प्राइस में थोड़ी तेज़ी ऑलरेडी देखने को मिल गई है। तो इसलिए शॉर्ट टर्म में अभी थोड़ी दिक्कतें इस स्टॉक में रह सकती हैं। बैलेंस शीट देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल एसेट्स कंपनी के पास 634 के हैं, लाइबिलिटीज़ 100 मिलियंस की है और टोटल इक्विटीज़ की 534 मिलियंस की है। शेयर आउटस्टैंडिंग कोई नहीं है, चलो ये ठीक है, मतलब कंपनी की बैलेंस शीट में तो अभी कोई दिक्कत लग नहीं रही है। हाँ, वैल्यूएशन हाई होने के कारण और fundamentals नेगेटिव होने के कारण, क्योंकि return on the assets zero point seventy zero zero point zero seven percent है, रिटर्न ऑन द कैपिटल भी लो है, तो इसलिए अब इसके क्वार्टरली नतीजों पे फोकस करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अब जब तक इसके नंबर्स नहीं आएंगे तब तक थोड़ा वेट एंड वॉच करें। अभी इस स्टॉक से थोड़ा सा आप दूरी बनाए रखें तो बेटर ही होगा। Thanks again दोस्तों, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे हम fundamentals के बेसिस पे और valuations के बेसिस पे एंड टेक्निकल analysis के बेसिस पे आपको जो है निवेश की राय देते हैं, क्योंकि stock market में वॉलेटिलिटी होती है। अभी देखो इसके चार्ट में penny stock में कितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है। तो आपको थोड़ा पेशेंस चाहिए, नॉलेज चाहिए, तभी आप stock market में सस्टेन कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे आपको दिक्कतें हो सकती हैं। Thanks again दोस्तों, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, एक नए investment idea के साथ।